इलाज के लिए भले ही सरकारी अस्पताल में 5 रुपई की पर्ची करती है लेकिन वहान पार्किंग फीस तो 20 रुपई ही देनी होगे जी हाँ कुछ ऐसा ही खेल खेला जा रहा है पंचकुला सरकारी अस्पताल की पार्किंग में इसे पार्किंग ठेकेदार की दबंगई कहे या फिर अस्पताल प्रबंदन की मिली भगत कहे पार्किंग ठेकेदार जम कर कानूनों की धज्या उड़ा रहे हैं नियमो और ठेके के मुताबिक दो पहिया वहानों किफीस पांच रुपई और चार पहिया वहानों किफीस दस रुपई निरधारित की गई वहीं जब इस मामले को लेकर हमारी टीम ने अस्पताल के सीविल सर्जन योगेश कुमार से बात की तो उन्होंने शिकायत मिलने की बात कही और भरोसा दिलाए कि जांत के बात खामिया पाई जाने पर ठेकेदार के खिलाफ बंती कारेवाई की जाएगी तो आपको बता दे अस्पताल परशासन मौन है मरीजों के तिमारदारों को चूना लगाये जा रहा है पंचकुला सेक्टर 6 में ये सरकारी अस्पताल जहां पर ठेकेदार के द्वारा जो परची काटी जा रही है पार्किंग की वो जादा काटी जा रही है हलांकि दो पहिया वहानों की पांच और चार पहिया वहानों की दस रुपई की परची बनती है लेकिन यहाँ पर 20 से लेकर 30 और 40 तक की रकम वसूली जा रही है यह तस्वीर भी आप देख सकते हैं हलांकि जो किराय निर्धारीत है वो 5-10 रुपे तक का है लेकिन यहाँ पर 20 रुपे तक की परची वसूली जा रही है यहाँ जा रही है झाल यहाँ जाँ